गैस जब हम एक बार प्लांट्स वेजिटेबल्स उगने पर हार्वेस्ट करते हैं तो दूसरी मर्तबा यूँ ही प्लांट्स की ग्रोथ के लिए नहीं डालना चाहिए। इसको उलट कर धूप को इस तरह से अच्छी तरह मिट्टी को सुखा देना चाहिए। देखिए, किचन कंपोस्ट डालने पर, लीफ कंपोस्ट पत्तियाँ डालने पर किस तरह से मट्टी भुरभुरी बहुत अच्छे से बन गई है और कीड़े, फंगस सब कुछ धूप को अच्छी मिट्टी बन जाती है और दोबारा रिपोर्ट करने से जो भी डालो उगे। कितनी अच्छी भुरभुरी हो गई है देखिए। अब और इसमें दोबारा जो बोना है वो डाल सकते हैं। डालो जब उगने लगेगा। मुझे ही यकीन नहीं था कि मेरे गार्डन में इतनी अच्छी सी गोभी की ग्रोथ हुएगी। और इधर मिर्च के प्लांट कितने अच्छे से ग्रोथ ले रहे हैं और अब ठंड ख़त्म हो चुकी है, अभी धूप ज़्यादा होने को है। ये देखिए करेले की बेल कितने अच्छे से लगी है। ये देखिए चौबीस इंची पॉट में अनार का प्लांट कितने अच्छे से लगा है। ये देखिए इसको नाटी करेले बोलते हैं। बहुत ज़्यादा ही लगे हैं, बहुत अच्छे से मैंने कई बार हार्वेस्ट कर चुकी हूँ। ये देखिए इतनी ही ग्रो बैग में दो या तीन लगाई थी मैंने करेले की बेल, बहुत अच्छे से ग्रोथ ले रहे हैं। ये देखिए कितने ज़्यादा करेले लगे हैं इधर इधर और इधर और इधर चौबीस इंची पॉट में कितना घना अनार का प्लांट लगाई हूँ बीच से, कितना अच्छा लगा है। का प्लांट बकेट में लगाई हूँ और ये ग्रो बैग में मिर्च का प्लांट लगाई हूँ और ये टब में देखिए पालक और दो गोभी के प्लांट लगाई हूँ। कई बार हार्वेस्ट कर चुकी हूँ, फिर भी इतनी अच्छी सी ग्रोथ हो रही है। क्या बोलते हैं इसको, चना। और ये देखिए सैंड में किस तरह से मैं सैंड में अनियन डाली थी, वेस्ट अनियन प्याज लेकर के, कितने अच्छे ख़ास ग्रोथ हो रही है। मुझे ही यकीन नहीं था कि इतनी अच्छी सी ग्रोथ अनियन लीफ लगेगी। देखकर बहुत खुशी मालूम हो रही है। देखिए फ्रेंड्स, पूरा पालक है।
और ये टर्टल वाइन है, अच्छे से ग्रोथ ले रही है। ये निकाल कर दूसरी तरफ़ शिफ्ट करना है, बहुत धूप लग रही है। मैं गोभी के प्लांट लगाई हूँ। इधर हल्दी लगाई हूँ, अभी लगने पर अपडेट करूँगी। इधर लाल वाला अमरूद का प्लांट कितने अच्छे से ग्रोथ ले रहा है, ये भी बीज से ही लगाई हूँ। ये सब्ज़ी लगाई हूँ, लीफ वेजिटेबल्स। इसे देखिए, एक पार्ट में दो तरह की प्लांट्स नहीं लगाना चाहिए। जब मैंने दो ऑनियन और कस्टर्ड एप्पल प्लांट दो लगाई तो इसकी ग्रोथ रुक गई। ऑनियन अच्छी ग्रोथ होने को लगी, मैंने ग्रोथ रुक गई करके ऑनियन लीफ निकाल दी इसमें। अब देखिए कितना अच्छे से ग्रोथ ले रहा है। इसलिए एक पट में दो तरह की सब्ज़ी हो या प्लांट्स नहीं लगाना चाहिए। एक कंटेनर में एक ही प्लांट लगाना है, अच्छे से ग्रोथ हुएगी। ये भी अनार का प्लांट है। ये पुदीना है, ये ऑनियन लीफ है। अभी अप्रैल में, मई में बारिश लग गई तो इस तरह का मिट्टी को सुखाने के लिए नहीं होता। देखिए फ्रेंड्स, कितनी खुशी मालूम होती है जब हम किचन कंपोस्ट लीफ डाल देते हैं तो देखिए किस तरह से कंपोस्ट बन गया है। और इसमें जो भी बोएँगे अभी अच्छे सी ग्रोथ हुएगी। अभी धूप को मैं मिट्टी सुखा रही हूँ आठ दिन या फिफ्टीन डेज, कम से कम चार दिन तो भी इसमें फंगस, वाइट फंगस, छोटे कीड़े वो सब मर जाएँगे जब हमारे प्लांट्स की ग्रोथ अच्छी हुएगी। जो भी ज़्यादा कंपोस्ट भी दुकान की चीज़ें भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस तरह के केयर करने पर। के प्लांट्स इसमें लगाई थी, अच्छे से गेंदे के फूल लग रहे हैं। ये सदाबहार फूल हैं, साल भर गार्डन में लगे रहता है। सकुलेंट प्लांट्स है, ये मैंने ऑनलाइन में मंगाई थी, बड़े अच्छे से ग्रोथ ले रहा है। इसको ज़्यादा कंपोस्ट खाद डालने की ज़रूरत नहीं, अच्छे से रह लेता है। और ये पाम प्लांट है।
येलो शेड स्नेक प्लांट, ये मैंने कटिंग कर कर लगाने की कोशिश की तो सादी सादे तरह से ग्रोथ हुए है प्लांट। और जब सेम प्लांट चाहिए तो इसकी जड़ों में से जब बेबी प्लांट निकलेगा तो वही देखने को खूबसूरत भी लगेगा, इस, इस तरह का प्लांट मिलेगा। और इसको संसुएरिया भी कहते हैं और स्मॉल स्नेक प्लांट भी कहते हैं। एक लगाने पर इतना ज़्यादा इसकी ग्रोथ हो रही है। देखिए बेबी प्लांट, एक प्लांट लगाने पर कम से कम पचास छोटे छोटे प्लांट लगे हैं इसमें। ये देखिए फ्रेंड्स, गर्मियों वाली सब्ज़ी लगाई हूँ, ये गोभी के बीज लगाई हूँ वर्मी कंपोस्ट में, इतना अच्छा प्लांट लगा है। और मैंने सादी मिट्टी में लगाई हूँ, इतना अच्छा रिज़ल्ट नहीं दिख रहा मेरे को। इसलिए आप भी जब भी बीज लगाना हो तो कम से कम कोशिश करिए कि वर्मी कंपोस्ट या कोकोफिट मिक्स करके लगाने पर ही आपको अच्छा रिजल्ट लगाई थी। इतनी अच्छी सी ग्रोथ नहीं ले रहा है ये प्लांट। अभी इसको अच्छे से खाद डालना है। ये एडोनियम है, कटिंग करने पर इसको रिपोर्ट करके मिट्टी निकालने पर एक इंच ऊपर लेने पर इस तरह से शो अप देता है एडोनियम प्लांट। और ऊपर देखिए कितने अच्छे से लगा है। ये भी सकुलेंट है गार्डन में, ये भी सकुलेंट है, ये भी मैंने ऑनलाइन से मंगाई हूँ। ये बोनसाई जड़ा प्लांट है। पर मैंने पॉट को लेकर इधर उधर छाँव में थोड़े रख चुकी हूँ, क्योंकि धूप को कई सन कई सारे प्लांट मर जाएंगे, इसलिए इनको हिफाजत करना बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैंने छाँव में ही रख चुकी हूँ। इसको क्या बोलते हैं, बिरयानी पत्ता बोलते हैं। अच्छा प्लांट, बेबी प्लांट लगाई थी, अच्छे से ग्रोथ हो रही है। अच्छा लगे लाइक कर देना फ्रेंड्स।